नमस्कार दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल क्रिती क्रियेशन में दोस्तों आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कैप्री बनाने का बहुत ही आसान सा तरीका यहां पे हम कटिंग भी सीखेंगे और स्टिचिंग भी सीखेंगे यह जो इस तरीके से उपर बटन लगाए हुए है एक हमने यहां पर पैंच लगाया हुआ है बहुत ही प्यारा सा लग रहा है और यह रेडिमेंट इस्टाइल वाली यहां पर लग रही है पूरी हमारी कैप्री बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में भी हमने यहां पर पोके लिया है यहां पे सवा मिटर कम से कम कपड़ा होना चाहिए हमारे पास और कैपरी हमने पुरानी ली है कोई भी आपके घर में पुरानी कैपरी हो उसी के नाप से भी आप यहां पे कटिंग कर शकते हो यह आप वैसे भी कटिंग कर शकते हो तरीकिया लग लग होते हैं लेकिन अगर आप फर्स टाइम कटिंग करके बनाना चाते हो तो आपने कोई पूरानी कैपरी लेनी है और उसी के कोडिंग यहापे कटिंग कर लेनी है तो यहाँ पर दोस्तों यह जो कैपरी की लेंथ है हमारी यह हमारी 21 इंच तो 21 इंच हमारी बिलकुल तयार ठीक रहेगी सबसे पहले हम क्या करेंगे यहाँ पर जो कपड़ा बिछाया हुआ है हमने इस तरीके से डबल ऐसे जो कन्नी वाला पार्ट होता है अपनी साइड रखा हुआ है कि इसमें उपर की साइड एक निसान लगा लेंगे लास्टिक के लिए और यह रखेंगे हम दो इंच का गैप 2-5 इंच लास्टिक के लिए काफी रहता है डा इंच रख लिया है है ऐसे अब हमें यहां पर कैपरी बिछानी है ऐसे यहां पर रखेंगे कैपरी को और यहां पर लेंद का निसान लगाएंगे सबसे पहले नीचे के लिए फोल्ड के लिए तकरिवन 2 इंच अब हमें यहां पे आश्रान का निसान लगाना है यहां पे हमारा साइज भी आजाएगा और आश्रान का निसान भी आजाएगा यह और जो यहां पे रखना है हमें मोरी का नाप मोरी का नाप भी हम यहां पे सित्री के से रखेंगे यह हमारा मोरी का नाप आ जाएगा अब हम इन निसानों पर भी हम पर सबसे पहले सीधा लगाएंगे निसान यह वाला ऐसे और यहां से हम तक्रीबद 2 से 72 इंच लेंगे एक निसान यहां पर सीधा आता है ऐसे सीधा लगाने के बाद हलका सा हम अंदर की साइड लेंगे आदा इंच इस तरीके से और यहां पर गोलाई डाल देंगे अब हम यहां पर सेफटी की मदद से ऐसे निसान लगाएंगे इस साइड भी हलकी से हमारी सेवाएगी और यहां से सीधा रखेंगे हमें पोकेट भी लगाने है अब दोस्तों इन्ही निसानों के उपर हम कटिंग करेंगे सबसे पहले उपर से कटिंग करेंगे अब यहां की करेंगे हैं साइड और यहां पर सीधी कटिंग करेंगे हल्की सी सेफ जैसे थी हमारी इस तरीके से सेफ देंगे यहां पर तो तो इस तरीके से हमने कैपरी का फरंट साइड अथनी कटिंग कर ली है अब हमें बैक साइड कटिंग करनी है बैक साइड कटिंग करने के लिए भी हमने सेम इसी तरीके से आगे की साइड यह कपड़ा बिछा लेना है और यहां पर रखना है फ्रंट ऐसे अब हमें एक निसान यहाँ पर आगे की साइड ऐसे बढ़ाना है एक मोरी वाले पॉइंट पर ऐसे बढ़ाना है और यहाँ पर आपने देखना है यह लेंगे हम यहाँ पर देडिच और यहाँ पर लेंगे हम सबादोईच और इस पॉइंट से यहां पे इस तरीके से हम हलका सा क्रोज करते वे निसान लगा लेंगे अब सेफ फट्टी की मदद से फिर से यहां पे इन निसानों को ऐसे मिलाएंगे और बैक साइड हमें हलकी सी बड़ा की कटिंग करनी होती है तो यहां पे हमें एक निसान लगाएंगे एक इंच उपर की साइड ऐसे यह तरीका होता है आसान तरीका बिल्कुल कटिंग करने का जो की बिल्कुल परफेक्ट आएगी कोई दिकत भी नहीं आएगी और आएगी तो दोस्तों कैपरी हमने यहां पर कटिंग कर ली है परफेक्ट तरीके से तो दोस्तों अब हमें यहां पर करने है स्टिचिंग तो सबसे पहले हमें कटिंग करनी होती है जो पोखिट हमें यहां पर लगानी है तो इस पॉंट से जो यह निसान है इस से हम तकीबरं 2 इंच नीचे रखते हैं 2-5 इंच तक नीचे की साइड रखेंगे और यहां पर जो पोकेट कम होगा वह आएगा हमारा छेंच का तो हम यहां पर कट लगा लेते हैं इस तरीके से मैंने तक्रीबन साड़े छेंच ही कर दिया है पोकेट कम हो अब हमें पोकेट कटिंग करनी है तो हमने एक पीस लेना है कि इस तरीके से इसको डबल कर लेना है कि एक साइड से आएगा यह उपर से छेंच एक साइड से आएगा यह हमारा साड़े छेंच से साथ इच और यहां पर इसमें सेव ऐसी डाल देंगे और यहां से सीधा होना चाहिए बिल्कुल तो यह हमारी आपर पोकेट आ जाएगी कुछ इस्तरी के से लगाएगे हम यहां पर ऐसे और यह ढब जाएगे जब लास्टिक डालेंगे तो अंदर की साइड यह दब भी जाएगी और पूरी परफेक्ट आएगे तो सेब इसी साइज के हम एक pocket और cutting कर लेते हैं तो दोस्तों दोनों pocket हमने यहाँ पर cutting कर लिया है एक में हमारा जोड़ाएगा यहाँ पर और एक हमारी पूरी निकल गई है इसके बाद हमें back side वाली pocket बनानी है तो उसके लिए भी हमने यहाँ पर एक अपड़ा लिया है साथ इंच ओड़ाई है और ऐसे है यह साड़े आट इंच तो सबसे पहले इसको एक side से ऐसे फोल्ड करेंगे अब इसको जितना भी आपने तियार रखना होता है उतना फोल्ड करते वे pocket को तियार करें मैं रखूंगा इसको पांच इंच ओड़ाई में और लंबाई में तकरीबन पांच से साड़े पांच इंच लंबाई में कि नीचे से भी फोल्ड कर लेंगे अब दोस्तों हमें इसके उपर का फ्लैप कटिंग करना है तो आप यहां पर गोलाई में भी इसको रख सकते हो तो यहां पर इस तरीके से इसको ऐसी रखेंगे इस तरीके से कटिंग कर लेंगे साइज देखेंगे यहां पर कम जादा ना हो कि इसको भी हम कपड़े के ऊपर पेस्ट कर लेते हैं तो दूसतों यह बैक साइड के लिए हमने फ्लैप यहाँ पर त्यार कर लिया है और यह हमने पॉकुट के साथ में पूरी कंप्लिट कटिंग कर लई है कैपरी की अब हमें मसिन के ऊपर चलना है और शीकना है बनाने का तरीका तो दोस्तों स्टिचिंग में सबसे पहले लगाएंगे हम पोकेट साइड पोकेट जो होती है यह पोकेट जो बैक पोकेट है बाद में लगाएंगे यहां पिर उपर की साइड भी एक कट लगा लेते हैं ऐसे जहाए के हमारा निफ मुझा फोल्ड होगा, इसे हमें अधिया हो जाएगा, कहां तक हमें पोकेट का उपर तक बढ़ानी होती है, तो जो उपर का ये कट है, इस से हमें तकरीबन 1.5 इंच ऐन गंब और कट के साथ भी रख सकते हैं, अब इसको ऐसे पल्टेंगे और जो हमने ये कट लगाए हुए हैं दो कट एक ये एक ये ये पोकिट के मुझे हैं यहां पर हमें आदा इन चोड़ाई वाली सिलाई लगानी है अब हम यहां पर इन्हीं के साथ में कट लगा देंगे ऐसे त्यान रही सिलाई ना कट लिए गिल्पूल सिलाई के नातिक तक कट लगाना है और सिलाई भी नहीं कटनी चाहिए हम ऐसे पलटेंगे पोकिट को इस तरीके से तो यहां पर ये हमारे कट ऐसे बार की निकर बार की साध्य ऐसे आ जाएंगे और ये हमारा पर इस बन जाएगा ये तरीके से हमने यहां पर यsles लगानी है एक पर चोड़ाई वाली पोकिट के मुंगे उपर ऐसे एक पैर चोड़ाई वाली सिलाई लगाने के बाद अब फिर शेम पोकिट को ऐसे रखेंगे तो यह जो पोकिट आईगी हमारी यहां पर ऐसे आएगी तयार और इसको नीचे की साइड तयार करने के लिए हमें ऐसे प्लटना होगा इस तरीके से और यहां पर दोनों को यहां पर यह मिलाते हुए नीचे का पाड़ सिलाई लगाएंगे अब इसको प्लाट लेंगे एक स्लाई उपर से लगा देंगे ताकि पक्ता रहें अब हम यहां पर इसको देखेंगे पोपिट हमारी किस सेव में तियार आती है तो ऐसे रखेंगे यहां पर इस तरीके से जहां पर यह पोपिट बैठेगी अपने आप ही खुद बेखुद बैठ जाएगी बिल्कुल फिनिसिंग के साथ में कोई जोल वगरा नहीं आएगा ऐसे अब इसको हमें सीटी साइड ऐसे रखना है और यहां पर शिलाई लगानी है एक परीके से यहां पर हम टांगी भी बांदेंगे इससे पोपिट का मूँ जो है वो खुलता नहीं है फटता नहीं है इस तरीके के हमें टांगी बांदनी होती है करके लो खरीके के अओगा सो में लब शचयोड़ा है एक लगवपना की बांदन्ट अजबरा की नहीं है की यहांपि nesha घंट लगा दी है जो हमारा आगा हां लग सब्सक्राइब चाहिए और उषियं कोई सां घ्या प्रीजन दूसरी पार्ट की वह यांपि प्रोट भी पोसे सीर कडि दोस्तों दोने की लगा ली है इस तरीके से बड़ी इफनेशिंग के साथ में अब हमें यहां पर बैक साइड जोएंट करनी है तो एक साइड में यहां पर यह बैक साइड होगी और तूसरी साइड की यह वाली होगी तो इनको साइड की सलाई से जोड लेते हैं कि अब करें और यहां और अज़ान करें कि यहां पर यहां पर पोकेट का मुझा है सील जाता है यह हमें द्यान रखना होता है उपर से यहां पे स्काई लगाएंगे किनाली की अब दोस्तों हमने यहां के लिए एक बिजाइनर पट्टी भी बनाई हुई है तो यहां पर मोरी के लिए हमने इस तरीके से लुपी बनाई हुई है जो की बहुत ही प्यारी लगती है यह हम यहां पर सेंटर पॉइंट में लगाते हैं ऐसे और एक पैर जोड़ाई वाली सिलाई से लगाएंगें हमने इस तरीके से यहाँ पर यह पर प्रियाइज कर लिया है जो कि बहुत ही प्यारी लगती है यहां पर एक सिंगल बटन आजाता है तो ये सुन्दर लगती है बहुत ही जैसे रेडिमेंट में आती है वही तरीका हम अपना रहे हैं यहाँ अब हमें दूसरी साइड के जो ही पार्ट है ये भी सेम ऐसे ही तयार कर लेने है तो दूसरा पहुंचा भी हमने सेम इसी तरीके से तयार कर लिया है और नीचे की पेड़ियां पे इस तरीके से लुपी भी लगाती है इसके उपर हम बाद में बटन लगाएंगे अब हमें बैक वाली पोकिट लगानी है तो बैक वाली जो पोकिट लगती है यहां पर राइट साइड में लगती है तो यहां पर हमारी राइट साइड आएगी यह बाद है इसमें हम लगाएंगे पॉकिट दो इंच तो हम लास्टिक का छोड़ देते हैं उपर से और फिर उसके बाद हम पांच इंच साड़े पांच इंच पर पोकिट लगाते हैं तो यह मने निसान लगाया हुआ है यहां पर इस तरीके से रखेंगे पॉकिट को और साइड से तकरीबन धाई इंच रखेंगे यह भी आपने ध्यान रखना है दो से धाई इंच साइड होनी चाहिए और उपर से साड़े पांच इंच इंच साइड होनी चाहिए पांच साइड होनी चाहिए पांच साइड है पॉकिल लगाने के बाद अब हमें लगाना है यहां पर फ्लैप उपर की साइड तो यह हम चेक कर लेते हैं बिल्कुल ब्राबर है बिल्कुल सही आएगा और यहां पर इस तरीके से रखेंगे इसको सिलाई लगाएंगे बुकरम के साथ साथ हुआ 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 है एक साइड बें यहां पर मार्जिन छोड़ता है ऐसा कि टिंग करेंगे अब हम फ्लैप को यहां पर पलट लेंगे इसको नौक निकाल लेंगे अच्छे से अब हम उपर से सलाई लगाएंगे एक चोड़ाई वाली करेंगे गाएंगे इसको और पोकिट के उपर रखते वे स्पेस्टिच करेंगे एक पैप चोड़ाई वाली शुलाई लगाएंगे यहां पर भी इसको ऐसे पलटते वे उपर सीसी लाई लगाएंगे इस तरीके से हमने यहां पर पोकिट अपनी कंपलीट कर लिए है यह हमारा कुछ इस तरीके से आएगा तो अब हमें यहां पर जैसे नॉर्मल तरीके से सिलाई की जाती है मैं आपको यहां पर समझा दूँ क्योंकि यही चीज में खी है हमारी जो हमने अब तप का काम किया है अब हमें सबसे पहले तो यहां पर आसन जोएंट करने हैं दोनों साइड के आसन जोड़ेंगे इस साइड का भी और इस साइड का भी फिर उसके बाद हम यह साइड कर दोष चुकर तो इसके पहले का दोष चशन जोड़ीो, लगनीज जो बातां हुरी आसन जोड़ेंगेट अबसेश के अप ятर शचरश पिर नोड़ेंगे, यह रिसके टारै, भी तर दया हमें दोष्टश आसन जोड़ेंखेगे, गिले तो फराद आसन, यह रिस दोड़ में पार रहो जफ उन करो बार बुब अढ़ा के दो ङदेड़ा है वक तो प्रॉब प्रॉब्ट म 먼저 पीज के रहों प्रॉब पर प्रॉब वक अजल टॉब अ खर वक रहों पर और रहों आञ है झाल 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 तो दोस्तों कैपरी कर लिए हैं हमने तैयार जैसे आप देख रहे हो और यहां पे हमने एक हलका सा पैंच लगाया है और यहां पे यह हमने बटन लगाई हैं लूपी जो लगाई थी उसके उपर दोनों साइड में और बैक साइड की बात करें तो बैक साइड में जो पोकिट है पोकिट में हमने काज बटन कर लिए हैं यहां पर यह काज है और बटन भी लगा दिये हैं और लाश्टिक उपर मैंने डालते वह दिखाया आपको कैसे डाली है तो दोस्तों इस तरीके से आपको कोई भी किसी भी तरीके का एक सवा मीटर जो कपड़ा होता है उसमें से बहुत ही सुन्दर से यह कैप्री तियार कर शकते हो पोकिट के साथ यहां पे दोनों पोकिट है काफी खुली है और यह रेडिमेंट स्टाइल मे पूरी हमने तैयार की है तो दोस्तों कैप्री हमने पूरी आपको बना करके दिखाई है और बहुत ही प्यारी से यहां पे सेवाई है कैप्री की मैं आपको इसको फोल्ड करके भी दिखा देता हूँ तो दोस्तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी प्लीज कॉमेंट करके हमें जरूर बताएं और इस वीडियो को सेर्वे लाइक जरूर करें धन्यवाद दोस्तो